अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ सहरी में बनने वाली पाँच मिनट में ande ki Sabji, बहुत ही मज़ेदार और फ़ायदेमंद भी बहुत है। रेसिपी आपने पूरी देखनी है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। जल्दी से बन जाती है, तो चले शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे थोड़ा सा तेल लेना, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना। और इसमें दो अदद प्याज इस तरह चॉप करके डालेंगे। आपको ज़्यादा बनाना तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैं दो अदद इसमें डाल रही हूँ। इसको थोड़ा सा फ्राई करना है, ब्राउन नहीं करना। एक चम्मच इसमें साबुत ज़ीरा डालेंगे, इससे अच्छा जायका आएगा इसमें। और इसमें टमाटर डालेंगे दो अदद। आपको ज़्यादा बनाना है तो आप इसमें तीन चार भी डाल सकते हैं। और इसको भी एक दो मिनट इस तरह फ्राई करेंगे। अब इसमें सब्जियां डालेंगे। ये मेरे पास पैकेट वाली सब्ज़ी है जिसमें गाजर, मटर और फलियां हैं। आपके पास जो सब्जियां हैं आप इसमें डालें। और इस तरह सब्जियां आप उबाल के रख दें। जब भी आपको ande ki Sabji बनानी हो आप इस तरह फटाफट डाल दें उसमें। अब इसमें थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डालेंगे, क्योंकि हम रमज़ान की सहरी के लिए बनाएंगे तो इसमें मसाले कम ही रखना। एक चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। सुर्ख मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी इसमें डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी खाना है तो आप ज़्यादा बना सकते हैं। अगर सहरी पे बना रहे तो कम मसाले रखना, और अगर आम दिन में आप इससे नाश्ता बना रहे हैं तो आप इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं मिर्चें अपने हिसाब से। बस मसाला पकाएंगे, एक दो मिनट में ये मसाला पक जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं मसाला पक गया है, तो इसमें अंडे डालेंगे और अंडों को हम इसी तरह डालेंगे, इनको फेंट के नहीं डालना क्योंकि हम ande ki Sabji बना रहे हैं। तो हम इसको सब्ज़ी के साथ ही मिक्स करेंगे, अच्छे से बन जाती है और बहुत मज़ेदार बनती है। आप इस तरह एक दफ़ा ट्राई करना, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। नमक डालेंगे, अपने हिसाब से रखना है, एक चम्मच काफ़ी है। और थोड़ा सा इसमें ज़ीरा पाउडर डालेंगे। ज़्यादा मसाले नहीं रखने हैं, बस लाइट से मसाले के साथ आपको ये बहुत पसंद आएगा इंशाल्लाह। फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा है। अंडे का फ़ायदा हासिल करना है तो इस तरह सब्जियों के साथ इसको मिक्स करके बनाएं या उबला हुआ अंडा खाएं, दोनों तरह से फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे मसाले पक गए हैं, तो ये देखें पालक के पत्ते हैं जो अक्सर काटते हुए छोटे छोटे इधर उधर हो जाते हैं। इनको धो के आप इस तरह ande ki Sabji में डाल दें तो इसका जायका बढ़ जाता है और फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा है। आप इस तरह एक दफ़ा बना के देखना, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसको नाश्ते में बनाएं, सहरी में बनाएं, फ़ायदेमंद और मज़ेदार। बस ये बहुत जल्दी पक जाते हैं पालक के पत्ते, और इस तरह एक दो मिनट इनको इनके साथ फ्राई करेंगे। रमज़ान में टाइम कम होता है तो इससे ज़्यादा जल्दी बनने वाली कोई सब्ज़ी नहीं है। कम मसालों के साथ आप इसको लें। रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मुझे बताना कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं।